आप सभी को सूर्या न्यूज में हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन है। मधुबनी लोकसभा चुनाव में शांति रूप से रहा मतदान, प्रशासन का रहा पूरा सहयोग। हमारे चैनल को पूरा देखें और वीडियो को सब्सक्राइब शेयर करना ना भूलें।
की नाम भेल दाय?
कर्पूरा देवी।
कर्पूरा देवी। अथी एते अभी कतऽ जा रहल छियै?
वएह हुनका मोदीके खसेबनि वोट।
अच्छा, मोदी के खसेबनि वोट?
हुनके वएह जीतता।
वएह जीतता?
हँ, हमर ओ देखै छह भगवान।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Surya News Network, मैं हूं सोनू झा। हमारे चैनल को शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। आप देख सकते हैं हमारे मधुबनी लोकसभा में जितने भी आठ नौ बूथ संख्या है, जहां में लोगों का सारा प्रूफ रहते हुए ये लोग वोट से नाराजगी हैं। जहां एक तरफ मधुबनी प्रशासन, चुनाव आयोग ज़्यादा से ज़्यादा मतदान गिराने के लिए अपील कर रहे हैं, वहीं दूसरी ओर इन लोगों का नाम कटने से काफ़ी नाराज़गी है। ये लोग वोट देने के लिए आए हैं लेकिन इनका नाम नहीं है, ये लोग काफ़ी आक्रोशित हैं। तो सूर्या न्यूज़ की तरफ से एक और अपील कि आप लोग आखिर ऐसा क्यों हुआ, बीओ की कार्रवाई होनी चाहिए। देखिए मेरी पूरी रिपोर्ट और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। हमारे पूरी खबर को देखें, आखिर क्या कहाँ कमी रह गई है। वहीं प्रशासन पूरी तरह से सहयोग में लगी हुई है।
है आ गेलियै तऽ ओ नामे नहीं है।
हाँ, और अहाँ के?
हमारा भी नाम नहीं है, ना पर्ची आया।
इससे पहले वोट गिराए थे आप लोग? हाँ। इससे पहले वोट गिराए थे, इस बार नामे नहीं है। और अहाँ के तो पर्ची आबि गेल छलै, पर्ची में फेर की कहलक?
हमरा गिरा कहलकै नहीं गिरेगा।
नहीं गिरेगा?
नहीं, गलती है।
गलती है, नाम गलती है।
हाँ।
और आधार कार्ड में नाम सही है?
सही है, हाँ, पहचान पत्र में सही है।
आधार कार्ड पहचान पत्र में नाम सही है, ताहिके बाद जे ओहिमे नाम गड़बड़ा गेलै कोई नहीं दै छै। बाकी ये किसका गलती आप लोग जो जरूर कमेंट करिए। अभी हम लोग जो है डाल रहे हैं एप्लीकेशन में। धन्यवाद।
सहयोग बहुत नीक छै।
की नाम भेल दाय?
इंदिरा देवी।
अच्छा, आइ वोट जे गिरौलियै कते खुशी भेटल?
बड खुशी भेटल।
पुलिस प्रशासन के द्वारा पूरा सुविधा छलै?
बहुत नीक, बहुत बहुत सुंदर।
हाँ, अपन परिचय बता दीजिए।
बासुकी ठाकुर।
हाँ, पुलिस प्रशासन के द्वारा पूरा सुविधा।
बहुत नीक, बहुत नीक, सबक बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा व्यवस्था।
देख रहे हैं मधुबनी दस्तक। अभी हम लोग मौजूद है बूथ संख्या दो सौ पंद्रह पे और आज देख सकते हैं कि किस प्रकार से आज बारिश का भी मौसम है, बारिश भी अंधाधुंध हुआ था, आप लोग देख सकते हैं पानी हमसे, लेकिन लोगों का जो है जागरूकता जिस प्रकार से मधुबनी पुलिस प्रशासन लगातार इसके माध्यम से जुड़े हुए थे कि मधुबनी में मतदाता की संख्या जो परसेंटेज उसको बढ़ाना है और उसका जो है असर आप लोग देख सकते हैं किस प्रकार से लोगों जो है बारिश में भी जो है बढ़ चढ़ के जो है अपना मतदान करने के लिए भाग ले रहे हैं। और आइए देखिए किस प्रकार से यहाँ पर है और जो असहायक है आने में भी दिक्कत है उसके लिए भी जो है व्यवस्था यहाँ पर पूरे संपूर्ण रूप से किया गया है। और जैसे कि आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ जो पुलिस प्रशासन की जो टीम है वो एकदम अपने कार्यरत एकदम स्वच्छ तरीके से कर रहे हैं। और बाकी जो है आप लोग भी जो है बढ़ चढ़ के इस लोकतंत्र के महापर्व में जो भाग लीजिए। और मैं यही कहना चाहूँगा, ये भीड़ के माध्यम से आइए कुछ लोग से जो है जानने का जो है प्रयास करते हैं और जानते हैं। आपका
विजय कुमार ठाकुर।
क्या नाम हुआ आपका?
विजय कुमार ठाकुर।
अच्छा, कितना देर से आप खड़े हैं?
पंद्रह बीस मिनट हो गया।
अच्छा, पंद्रह बीस मिनट से आप खड़े हैं। अच्छा, बारिश के लिए मतलब कुछ व्यवस्था है लेकिन?
व्यवस्था है।
अच्छा, आ, किस मुद्दा को लेकर आप लोग जो है चुन रहे हैं?
बीजेपी।
मतलब विकास के मुद्दा, किस मुद्दा पे आप लोग चुन रहे हैं?
मुद्दा तो ठीक है, बारिश उरिश इधर विकास।
विकास के मुद्दे। और चलिए बाबा लोग जो है काफी खुश नजर आ रहे हैं वोट को दे के। क्या नाम हुआ आपका?
अरुण कुमार ठाकुर।
अच्छा, आप लोग वोट दे दिए हैं?
हाँ, वोट दे दिए हैं।
अच्छा, काफी लोग जो है जो बारिश में नहीं आना चाहते उसके लिए आपका क्या संदेश रहेगा?
अरे यहाँ वृद्धा बुजुर्ग लोगों के लिए कोई व्यवस्था नहीं है। लिस्ट में जो है यहाँ से चार दिन पहले से कि जो है इन्वेलप से जो है वोटिंग होगा, लेकिन लिस्ट में नाम ही नहीं दिया है। बोलता है चार दिन पहले लिस्ट तैयार हो गया और यहाँ पर जो है वो सब बैठे हुए हैं, आएंगे विकलांग हैं, बुजुर्ग नब्बे साल के आदमी हैं, कोई व्यवस्था नहीं है।
और आइए कुछ लोग समझाने का जो है प्रयास करते हैं। यहाँ पर लोग जो बहुत सारे लोग जो है मतदान दे चुके हैं, लेकिन कुछ लोग का इन लोग का जो कुछ समस्या है उसी समस्या को लेकर हम लोग जानने का प्रयास करते हैं। की नाम हुआ आपका?
हमारा नाम विनोद ठाकुर है।
अच्छा, आप लोग वोट दे दिए हैं?
वोट तो हम दे दिए हैं, लेकिन यहाँ का जो बी एल ओ है शंभू साहब, वो यहाँ इसी राजकीय कन्या विद्यालय जो है वार्ड नंबर आठ में उसका मास्टर भी है।
हाँ। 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 हाँ।
इसके गड़बड़ी के कारण हमारा बेटा को देखिए एक जगह डिलीट हुआ, दो जगह डिलीट हुआ, फिर सुधार किया।
हम्म।
बूढ़े बुजुर्ग जो अस्सी बरस के हैं या कि विकलांग हैं, जैसे एक मैं भी हूँ, उसका नाम विकलांगता के आधार पर उसको देना चाहिए था, वो नहीं दिया है। मैं किस प्रकार से आया, और कई लोग छूट गए हैं। हमारे बगल के पड़ोसी एक अमरिंदर ठाकुर है, उनको पूर्ण रूप से विकलांग है, उनको उल्टा सीधा पढ़ा के आया है। जो असमर्थता के कारण हम वोट नहीं दे पाए। इसमें असमर्थता क्या है? तुम्हारी कमजोरी है, बी एल ओ की कमजोरी है।
अच्छा।
बी एल ओ अपना पद ड्यूटी निर्वाह नहीं कर पा रहा है, इसीलिए ऐसा हो रहा है। और मैं निर्वाचन आयोग से कहना चाहूँगा, आई बिहार के मुख्यमंत्री जो भी बने नया में, उनको भी कहना चाहूँगा, ऐसे ऐसे मूर्ख आबा सबको शिक्षा का क्या क्या बोला करके रख दिए हैं। अब नहीं इसी सामने में सामने में उसको बताते हैं। है इसकी माँ जो है सो
नब्बे साल की हो गई है।
हाँ नब्बे पंचानवे बरस की बुढ़िया है, उसको लाद करके लाना किसका काम है?
हाँ।
बी एल ओ का काम है।
हाँ, क्या नाम हुआ आपका?
विजय कुमार ठाकुर।
अच्छा, आपके साथ क्या समस्या हुआ?
हमारे साथ समस्या ये है, हमारी माँ का एज नब्बे साल हो गया है।
हाँ।
अभी जब यहाँ पर वोटिंग कराने का क्या सिस्टम है? नब्बे साल का एज का।
पुलिस प्रशासन के द्वारा तो उसका जो व्यवस्था अलग से किया गया है वहाँ पर, तो वो आप लोग हुआ कि नहीं?
पुलिस प्रशासन बीएलओ के तरफ से ये सुने थे जो इन्वेलप के द्वारा नब्बे साल का एज का सीनियर सिटीजन का होगा, विकलांग का होगा।
हाँ। जी।
वो क्या किए, पूरा गांव में चार आदमी का बीएलओ करा दिए हैं और बोले हैं जो कोई है ही नहीं। प्रेजाइडिंग ऑफिसर आए थे, उनसे पूछा गया, बोला जो बोला बीएलओ जो है सो चार आदमी का नाम दिए हैं, हम क्या कर सकते हैं इसमें?
हाँ। पूरा गांव में चार आदमी का।
चार आदमी विकलांग है, सीनियर सिटीजन है और कोई नहीं है। वो बोल।
अच्छा, इसके बारे में आप क्या कहना चाहते हैं?
वही तो यही सब ये संवाद जो है अपने नेता को देना चाहते हैं। आपके कर्मचारी क्या कर रहे हैं और क्या खबर दे रहे हैं? करके आ रहे हैं और खबर क्या दे रहे हैं? गलत जो है तो आपके ऊपर पड़ेगा इसका प्रभाव।
और जिस प्रकार से मधुबनी के पुलिस प्रशासन भी जो है वोटिंग परसेंटेज को बढ़ाने के लिए काफ़ी मेहनत कर रहे थे, लेकिन इस प्रकार से अगर जो दिख रहा है तो इसमें क्या लगता है आपको वोटिंग परसेंटेज बढ़ेगा सर?
नहीं, इसमें तो कमेगा।
जी।
काहे कि माने जब बूढ़ बुजुर्ग लोगों को जिनका उम्र अस्सी से एबव हो चुका है, जो पूर्ण रूप से विकलांग है, वो यदि वोट नहीं गिराएंगे तो परसेंटेज टूटेगा, इससे वोट पर असर पड़ेगा।
जी जी।
तो ऐसा कमी बीएलओ के द्वारा ही किया गया। बीएलओ यदि पहले लिख कर के देते, जो यदि इनका उम्र इतना है, उम्र ज़्यादा है, सीनियर सिटीजन में है या विकला पूर्ण रूप से विकलांग है, तो निश्चित रूप से बैलेट।